दोस्तों, अगर आप SBI PO का फॉर्म भर रहे हैं तो कुछ चीज़ों का आपको विशेष ध्यान रखना है। कई बार देखा गया है कि लोगों के फॉर्म कैंसिल हो जाते हैं और वो कौन सी चीज़ें हैं वो मैं आपको इस वीडियो में यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो जो हैंड रिटन गाइडलाइंस हैं या फिर Thumb है या कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। सबसे पहले कहूँगा कि current affairs funda का मोबाइल एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स और डीआई पजल्स काफ़ी कुछ एक ही प्लेस पर मिल जाएगा। तो प्ले स्टोर पर जाकर आप ये current affairs funda के ऐप को ढूंढ सकते हैं और लिंक मैं डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। सबसे पहले बात करता हूं हैंड रिटन डिक्लेरेशन की। देखो गाइस, हैंड रिटन डिक्लेरेशन में सबसे बड़ी चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है कि आपको कोई भी चीज़ यहाँ पर कैपिटल लेटर्स में नहीं लिखनी है। मतलब ये जो पूरा स्टेटमेंट यहाँ पर लिखा हुआ है, ये सबसे पहली चीज़ आपकी खुद की सेल्फ हैंड राइटिंग में होना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि आपको यहाँ पर जो ये डिक्लेरेशन लिखना है ये केवल इंग्लिश में ही लिखना है, कोई ऐसा नहीं कि हिंदी वगैरह में भी आप यहाँ पर ट्रांसलेट करके लिख दो। और आप एक वाइट कलर का ए फोर सीट का पेपर ले लेना और उसमें ब्लैक इंक यूज करनी है आपको, ठीक है, ध्यान रखना है ब्लैक इंक से, ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप ब्लैक इंक से करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो मैंने यहाँ पर आपको दिखा रखा है, ये मैंने साइज बता रखा है 800 बाई 400 का है, ठीक है, यहाँ पर मेंशन कर रखा है ना 800 इंटू चार सौ पिक्सल आपका साइज होना चाहिए। तो ये ऊपर की जो है ये आपकी 800 होनी चाहिए और ये जो विड्थ है ये 400 होनी चाहिए। इसके हिसाब से जो ब्लैक इंक आप केवल केवल ब्लैक इंक से यहाँ पर लिखोगे। और दूसरी चीज़ है जो बहुत ज़रूरी है वो है डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर, ठीक है। देखो जो आपका फॉर्मेट है ना, यहाँ पर लिखा है आई, फिर अपना नाम, फिर यहाँ पर कॉमा लगा हुआ है, फिर लिखना है डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। अब डेट ऑफ बर्थ में क्या फॉर्मेट आपको लगाना, D D M M Y Y सबसे बेस्ट होता है, आप ये यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। जैसे कोई पर्सन है जिसकी डेट ऑफ बर्थ है 1 जनवरी, तो जीरो एक जीरो एक लिख दो, फिर उसका जो भी ईयर है 2001 है तो वो यहाँ पर इस फॉर्मेट में मेंशन कर सकता है, ठीक है। और फिर सारी चीजें अपने तरीके से, जैसे यहाँ लिखा है hereby declare that all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supporting document as and when required. The signature, photograph and left hand thumb impression is of mine. मतलब ये कहा जा रहा है कि आप यहाँ पर एक अपना अंडरटेकिंग, एक शपथ पत्र दे रहे हो कि जो कुछ लिखा है मेरे द्वारा लिखा गया है, सब कुछ मेरा ही है। अगर कहीं पर कुछ ऊपर नीचे होता है तो मैं वो डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर प्रोड्यूस कर दूंगा जो चीज़ें मैंने यहाँ पर दी है। और कैंडिडेचर कैंसिल भी हो जाता है जो लोग इधर उधर से, जैसे किसी ने ये चीज़ कहीं और से लिखवा ली, तो गाइस जब आपका आ, ये जो वेरिफिकेशन होगा उस दौरान ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, ठीक है। और कलर ब्लैक से ही लिखना और 50 केबी से 100 केबी के बीच में रख लेना, जेपीजी फॉर्मेट आप यूज़ करना, ठीक है। जब फाइल को सेव करोगे तो A B C dot जेपीजी या जेपीजी, इसमें करोगे आपका एक्सेप्ट यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका Thumb Impression. Thumb Impression कई बार लोग कंफ्यूज हैं, राइट लगा दिया लेफ्ट लगा दिया। गाइस मेंशन किया हुआ है ऑलरेडी कि लेफ्ट हैंड ही आपको यूज करना है। अगर आपका लेफ्ट नहीं हैंड है ही नहीं तो फिर आप बाकी फर्दर राइट यूज करोगे, ठीक है, एज पर द गाइडलाइंस, क्योंकि इसके बारे में भी वहां पर उन्होंने मेंशन कर रखा है। तो जो भी पर्सन अपना लेफ्ट हैंड लगाएगा, ध्यान रखना कि आप एक ए फोर सीट ले लेना और उस पर ब्लैक और ब्लू इंक पैड से लगाना, क्लियर अच्छा खासा आ जाएगा, ठीक है। ब्लैक और ब्लू इंक दोनों ही यहाँ पर एक्सेप्टेबल हैं। और 240 बाई 240 पिक्सल का आपका साइज होना चाहिए 200 डीपीआई में, तो यहाँ पर क्वालिटी अच्छी आएगी, ठीक है। मतलब सेंटीमीटर में 3 सेंटीमीटर इंटू 3 सेंटीमीटर ये आपका स्क्वायर यहाँ पर बनेगा। और 20 से 50 केबी आपकी फाइल होनी चाहिए। अगर आपकी 19 केबी होगी तब भी ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, मतलब 20, 21 से लेकर ये 49, 50 वाली ले लेगा। मेरा मानना है कि लगभग 40 केबी की अगर फाइल है ना तो बेस्ट क्लैरिटी यहाँ पर देखने को मिलेगी। और यही चीज़ यहाँ पर भी ध्यान रखना कि लगभग वही 80-90 केबी तक की फाइल रखोगे ना तो अच्छी क्लैरिटी यहाँ पर आएगी, ठीक है। ये दो चीज़ें आपकी हो गई। इसके बाद फोटोज़ में आ जाना। देखो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि Photo एक प्रोफेशनल फोटोग्राफ अपना बनाना जिसमें प्रॉपर टाई वगैरह लगाकर जाओ। आप एक बैंकर बनने वाले हो तो मैं हमेशा से आपको यही कहता हूं कि एक अपनी Photo अच्छी होनी चाहिए और बैकग्राउंड हमेशा उनसे बोलना कि सर वाइट बैकग्राउंड मेरा रखो, ये ना हो कि उन्होंने पीछे ब्लैक कर दिया रेड कर दिया, उनको अवॉइड करना। यहाँ पर लिखा है ना, और आपकी रिसेंट पासपोर्ट साइज की Photo होनी चाहिए। रिसेंट की गाइडलाइन क्या होती है, देखो जनरली यही कहा जाता है कि लगभग 8 महीने तक की अगर ओल्ड Photo है तो ये आपकी रिसेंट Photo हो जाती है। अगर आप 3 साल पुरानी पे ही Photo लगाए जा रहे हो IBPS PO हर जगह के फॉर्म में, तो वो चीज़ें अवॉइड करना, एक नया Photo खिंचा लेना और इसकी डिजिटल कॉपी अपनी पेन ड्राइव में रखना, क्योंकि आगे फर्दर आपको यही फोटोज हर जगह पर जरूरत भी पड़ेंगे, ठीक है। तो आप इसको इस फॉर्मेट में चला सकते हो। और यहाँ पर कहा गया ना कि make sure that the picture is coloured and taken against a light background, तो यहाँ पर इन्होंने व्हाइट को प्रेफर करके बताया हुआ है। तो आप लाइट बैकग्राउंड, हल्का सा लाइट येलो है, light sky blue kind of है, ये चल जाएंगे, हल्का सा ग्रे है वो भी चल जाएगा, लेकिन ब्लैक मत करना, रेड मत करना, उसमें तो दिखता ही नहीं है बंदा, ठीक है। और रेड आई वगैरह ध्यान देख लेना, उससे बोलना कि भैया रेड आईज नहीं आनी चाहिए हमारी, ठीक है। बाकी ये जो छोटी छोटी गाइडलाइंस हैं ये भी काफ़ी मैटर करती हैं। और डायमेंशन है आपका 200 इंटू दो सौ तीस पिक्सल का, 20 से 50 के बी, वही कहूँगा 40-45 के बी रख लो, बहुत बढ़िया है। अगर आप सेंटीमीटर में देखोगे तो साढ़े चार इंटू साढ़े तीन, साढ़े चार आप इधर, साढ़े तीन इधर, इस फॉर्मेट में आपकी Photo आएगी। कुछ लोग यहाँ पर एक मिस्टेक ये कर देते हैं, वो क्या करते हैं, इस Photo को ऐसे लंबा इधर कर दिया और ऐसा ये कर दिया, ये चीज़ नहीं करनी। Photo प्रॉपर Photo होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप ये कर दोगे सब कुछ कंप्रेस हो जाएगा। तो सही तरीका आपका Photo का यही वाला होता है, आप इस चीज़ को हमेशा अलाउ करना और इसको यूज़ करना। आप देखो यहाँ पर लिखा है ना, It is advisable that the candidate retains eight copies, लगभग आठ से दस कॉपी आप बनवा के रख लेना, क्योंकि यही Photo आपको हर जगह पर अब यूज़ करना है, अपलोड करोगे, रजिस्ट्रेशन पर होगा, फर्दर जो सिलेक्शन प्रोसेस होंगे यही Photo आपका यूज़ यहाँ पर होता है, ठीक है। तो ये तो वैसे मेरा Photo है, आप अपना Photo वहाँ पर लगाना और Photo पर नाम पता मत डाल देना। कुछ लोग नेम लिख देते हैं, डेट ऑफ बर्थ लिख देते हैं, उन चीज़ों को नहीं, सिंपल Photo, ठीक है। तो ये तो एक सैम्पल Photo है, लेकिन आपकी Photo केवल सिंपल होनी चाहिए, ठीक है। Photo सिंपल, कुछ भी उसके ऊपर ना लिखा हो, ओके। इसके बाद हाँ, ये आपके सिग्नेचर होने चाहिए आपके खुद के अपने, और किसी और से नहीं कराना है। और सिग्नेचर यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है कि कैपिटल लेटर नहीं होना चाहिए। अब जैसे आपका नाम राहुल है तो आप ऐसे लिख रहे हो आर ए एच यू एल और आपने बना दिया, ये बिल्कुल गलत है। आपका थोड़ा सा स्टाइल में होना चाहिए, मतलब इस तरीके से थोड़ा सा, ठीक है। तो मतलब दिखना चाहिए कि हाँ यार सिग्नेचर है यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो छोटी छोटी मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। और साइज 140 फोर्टी इंटू सिक्सटी, वन फोर्टी पिक्सल इधर, 60 इधर, इस फॉर्मेट में आएगा, ठीक है। और कुछ लोग वरना ऐसे लिख दें जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है, फिर उन्होंने नीचे के लिए कर दिया, ऐसे ना, ठीक है। मतलब एक अच्छा फॉर्मेट बनाना। अब ऐसा मत कर देना कि पतला सा इस तरीके का दिख रहा है, ये नहीं, इस तरीके का आप रखना, ओके। और 20 के बी तक का साइज है तो मैं तो कहूँगा 18 के बी, पंद्रह के बी कर लो, अच्छा खासा आपका आ जाएगा। और कलर का विशेष ध्यान रखना है यहाँ पर, जैसा कि इन्होंने मेंशन कर रखा है कि ब्लैक इंक पेन, ब्लैक से करना, मैंने यहाँ पर बता रखा है ना, तो ब्लैक करो आप अपना, ठीक है। तो ये गाइडलाइंस है। बाकी कोई डाउट हो तो जरूर पूछ लीजिएगा। और बाकी current affairs funda के ऐप को आप डाउनलोड कर लेना, यहाँ पर आपको ए टू जेड बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। टेस्ट सीरीज है, अपनी प्रिपरेशन अच्छी तैयारी करें और हमारे साथ कनेक्ट रहेगा। Thank you so much guys, have a good day to all of you once again, we will meet in the next video.